नमस्कार दोस्तों, स्वागत है यूट्यूब चैनल में aaisa kyon। और आज हम बात करने वाले हैं NO NC switch और NO NC contact क्या है। एक्चुअल में इन टर्म्स को लेके NO NC switch और कॉन्टैक्ट्स में बड़ा कंफ्यूजन रहता है। Switch क्या है और कॉन्टैक्ट्स का, Contact का क्या रोल है। तो आइए आज इनको हम समझते हैं कि Electrical में किस तरीके से इनका यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम Switch की बात करेंगे, NO NC switch क्या है। तो दोस्तों ये NO NC switch का ये डायग्राम है। वैसे NO की फुल फॉर्म है नॉर्मली ओपन। तो ये डायग्राम आप देख सकते हैं, ये Switch है, ये नॉर्मली ओपन है, ठीक है। तो इसको मैनुअली प्रेस करना पड़ता है हमें पर्स, ठीक है। तो जब हम इसको प्रेस करेंगे तो ये जो Contact नॉर्मली ओपन है ये क्लोज हो जाएगा और ये बल्ब ग्लो करने लगेगा, ठीक है। अब नॉर्मली क्लोज Switch की बात करें तो कुछ इस प्रकार से उसका सिंबल होता है। और ये देखिए, ये यहाँ से इसका Contact ऑलरेडी क्लोज होता है। इस पे अगर हमने सप्लाई लगा रखी है तो ये बल्ब पहले से ही ग्लो कर रहा होगा, ठीक है। तो अब इसको अगर हम प्रेस करेंगे तो ये Contact ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाएगा मतलब कुछ इस प्रकार से ये नीचे आ जाएगा और बल्ब ग्लो नहीं करेगा, कनेक्शन हट जाएगा जब हम प्रेस करेंगे। और जैसे रिलीज कर देंगे वापस उसी पोजीशन में आ जाएगा। तो NO NC switch का काम वैसे इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी यूज़ होता है, जहाँ पे पीएलसी वगैरह होती हैं और कहीं पे भी जैसे ये वैसे तो NO NC switch NO green colour का होता है और NC रेड कलर का। तो नॉर्मली स्टार्ट और स्टॉप के लिए ये बहुत यूज़ किए जाते हैं और पीएलसी में भी काफ़ी यूज़ किया जाता है। दोस्तों अब NO NC contact की बात कर लेते हैं। Contact वास्तव में होते क्या हैं? Contact आपने देखा होगा, रिले आप जानते होंगे, ये रिले में Contact होते हैं। तो रिले का ये बेसिक डायग्राम है जिसमें A1 और A2 ये एक्चुअल में इसकी कॉइल है, ठीक है। ये कॉमन टर्मिनल है और ये NO contact है, ये NC contact है। और इसमें मैंने नेमिंग कर रखी है 1 2 3। वैसे एक्चुअल में ये Contact की नेमिंग अलग भी हो सकती है, यहाँ पे मैंने केवल समझने के लिए Contact की नेमिंग करी हुई है, ठीक है। तो अब ये Contact होते क्या हैं? पहले हमने देखा कि Switch, Switch को हमें मैनुअली प्रेस करना पड़ रहा था जब जाके वो वर्क कर रहे थे NO NC switch। और कॉन्टैक्ट्स थोड़ा अलग होते हैं। Contact में क्या होता है, ये ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाते हैं, ऑटोमेटिक काम करते हैं। कैसे काम करते हैं? जब हम यहाँ पे सप्लाई देते हैं, मान लीजिए ये कॉइल ऑपरेट होती है, ये रिले ऑपरेट होती है प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट में। जैसे ही हम यहाँ पे सप्लाई देते हैं तो ये इस कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनने लगता है और ये यहाँ से फ्रीली मूवेबल होती है। क्या होता है, जैसे ये कॉइल में पावर सप्लाई गया, मैग्नेटिक फील्ड बना, तो ये जो मेटल की प्लेट है जो इसमें ऐसा फंक्शन किया होता है, ये मेटल की प्लेट इधर जाके अट्रैक्ट हो जाती है जब तक इसमें पावर सप्लाई रहती है। जैसी पावर सप्लाई कट हुआ, ये यहाँ से 24 वोल्ट हटाया, ये वापस मेटल की प्लेट यहाँ पे लग जाती है। तो ये जो Contact था NO contact, ये नॉर्मली ओपन रहता है जब इसमें पावर सप्लाई नहीं जा रही होती है, और जब इसे पावर सप्लाई देते हैं तो ये NC में कन्वर्ट हो जाता है, क्लोज सर्किट बन जाता है। और ये जो वैसे NC है ये नॉर्मली क्लोज रहता है, और जब पावर सप्लाई देते हैं तो ये NO में कन्वर्ट हो जाता है, यहाँ से Contact हटके यहाँ से। खैर ये तो बात हो गई नॉर्मल रिले कैसे काम करती है। रिले का काफ़ी यूज़ होता है इंडस्ट्रीज़ में, पीएलसी में, और ये जो NO contact है, NC contact है, ये रिले में सेम काम करती हैं, और जो पीएलसी में है इसकी वर्किंग बिल्कुल सेम वैसे ही काम करती है, पर लेकिन ये Switch से थोड़ा डिफरेंस है। इसी डिफरेंस की वजह से काफ़ी लोग इंडस्ट्री में काफ़ी दिन तक काम भी करते रहते हैं एज अ इलेक्ट्रीशियन, इंजीनियर, पर लेकिन उनको ये हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है NO contact और NC contact को लेकर। इस वीडियो में आप देखते जाइए, एंड तक देखिएगा, बिल्कुल पूरा क्लियर कर दूंगा कि NO contact कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं NO contact की। NO contact का सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है। इसको हम रिले बेस्ड सर्किट में भी यूज़ करते हैं जब रिले बेस्ड सर्किट बनाते हैं, और ख़ासकर पीएलसी बेस्ड सर्किट में भी इसी सिंबल का हम यूज़ करेंगे। तो इसमें जो हमने रिले का सिंबल उठाया है NO contact का, तो वो यहाँ से उठाया है, यहाँ से। तो ये सी जो हो गया इसका एक कॉमन पॉइंट हो गया, और ये जो दूसरा पॉइंट हो गया टू। वैसे ये पीएलसी में, वैसे ये रिले में जो पॉइंट आता होगा उसका कुछ नेमिंग हो सकता है, वैसे मैंने यहाँ पे समझाने के लिए टू दिया हुआ है। और ये बी से Contact ओपन है। वैसे ही NC के केस में ये कॉमन पॉइंट सी हो गया और ये पॉइंट थ्री ये हो गया, और ये क्लोज होता है। क्लोज का सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है। अब इसकी ट्रुथ टेबल देखिए आप कि ट्रुथ टेबल जब जीरो यहाँ पे दिया जाएगा, तो आउटपुट भी जीरो मिलेगा। ठीक है, जब या इनपुट पे वन होगा तो आउटपुट पे भी वन होगा, कुछ इस प्रकार से। वैसे इसमें NC में क्या है, वन देंगे तो जीरो मिलेगा, जीरो देंगे इनपुट तो वन मिलेगा। क्या वाकई में ऐसा है? Switch में हमने क्या देखा था, Switch में जब तक हमने उसे प्रेस नहीं किया था तो NO Switch में तो सप्लाई आगे नहीं जा रही थी, और NC में जब तक हमने प्रेस नहीं किया था सर्किट ब्रेक नहीं हो रहा था। पर ये क्या वाकई में वैसे ही काम करता है? चलिए आइए समझते हैं, प्रैक्टिकली देखेंगे तो हमें बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो चलिए हमने यहाँ पे जीरो दे दिया, तो जीरो देने का मतलब क्या हो गया कि हमने यहाँ पे जीरो दे दिया, ऐसा है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे मान लीजिए हमने प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट दे दिया है, यहाँ पे प्लस फाइव वोल्ट भी दे सकते हैं, प्लस जीरो वोल्ट भी दे सकते हैं। पर अगर हमने यहाँ पे जीरो दे दिया है, NO contact की बात कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये होता है कि हमने यहाँ पे सप्लाई दे दी है रिले में। जो रिले है वो एक्चुएट करेगी। ये जीरो का मतलब है ये बिट है एक तरीके की, रिले की बिट है जो इसको एक्टिवेट करेगी। इसका इनपुट क्या है, तो हमने यहाँ जीरो दिया है, यानी कि हमने यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं दिया है। जब नहीं वोल्टेज, कोई वोल्टेज हमने नहीं दिया है तो यहाँ पे होगा क्या, ये Contact में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो NO है ये ओपन रहेगा और यहाँ से ये बल्ब जो हमने लगाया हुआ है और यहाँ पे जो 24 वोल्ट हमने कॉमन में दिया हुआ है, 24 वोल्ट दे रखा है या 5 वोल्ट दे रखा है, कुछ भी दे रखा है, वो उसका Contact यहाँ से क्लोज नहीं होगा, मतलब सर्किट कंप्लीट नहीं होगा। ये बिल्कुल वैसे ही काम करेगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा, इसका आउटपुट ये है। ठीक है, तो हमने जीरो दिया तो हमें क्या मिला, जीरो मिला। NO contact की बात कर रहा हूं मैं। ठीक है, अब यहां पे हम मान लीजिए वन देते हैं, वन, तो वन का देने का मतलब ये नहीं है कि हम यहाँ सी कॉमन पे हम 24 वोल्ट दे रहे हैं या प्लस फाइव वोल्ट दे रहे हैं या जीरो वोल्ट दे रहे हैं। वन का देने का मतलब सी पे नहीं है, हमें ये समझना होगा ये रिले की फंक्शनिंग बिट है। वन का देने का मतलब ये है कि हमने यहाँ पे इस रिले को 24 वोल्ट दे दिया है, जो कि 24 वोल्ट पे काम करती है। फाइव प्लस फाइव वोल्ट पे भी हो सकता है रिले आपकी काम करती हो, वैसे ये 24 वोल्ट पे काम करती है, हम मान के चल रहे हैं। जैसे ही हमने 24 वोल्ट दिया तो हुआ क्या, ये इसमें मैग्नेटिक फील्ड बना और ये इस कॉइल ने क्या करा, इस मेटल प्लेट को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया और ये जाके इस पे NO वाले Contact पे चिपक गई। NO से ये NC हो गया, ये क्लोज सर्किट हो गया, ये सर्किट क्या हो गया, क्लोज हो गया।
क्लोज हो गया तो आउटपुट हमें क्या मिलेगा, आउटपुट मतलब वन मिलेगा। वन का मतलब ये, इसका मतलब ये हुआ कि रास्ता क्लियर हो गया है, चाहे यहाँ पे हमने जीरो वोल्ट लगा रखा हो या प्लस वन वोल्ट आ रहा हो, प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट आ रहा, प्लस फाइव वोल्ट आ रहा हो, ठीक है। मान लीजिए हमने यहाँ ट्वेंटी फोर वोल्ट लगा रखा है तो ये यहाँ से पास होता हुआ इस बल्ब को ग्लो कर देगा, ये जल जाएगा बल्ब। यहाँ हमने इसको ग्राउंड दे रखा है, तो एनओ Contact तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब इसको हम दोबारा अब NC में समझेंगे कि क्या है, तो इसको मैं दोबारा वैसे ही कर देता हूं बिना सप्लाई के। अब हम NC की बात करते हैं। NC में हमने यहाँ पे वन दिया तो हमें आउटपुट पे क्या मिला, जीरो। वन देने का मतलब फिर बता रहा हूं मैं कि हम कॉमन पॉइंट पे वन नहीं दे रहे हैं। वन देने का मतलब ये है कि ये रिले एक्चुएट करेगी, इसको हम सप्लाई दे रहे हैं, इस बिट को हम एक्टिवेट कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे वन दे दिया, वन दे दिया मतलब प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट हमने दे दिया इसमें। जैसे ही हमने प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट दिया, ये कॉइल एक्टिवेट हो गई और यहाँ से कनेक्शन गया कट, और ये यहाँ पे एनओ में लग गया जो, और ये क्या हो गया, ये सर्किट ओपन हो गया NC वाला। तो ये जो बल्ब पहले ग्लो कर रहा था, यहाँ पे हमने कोई सप्लाई दे रखी थी, बल्ब ग्लो कर रहा था, वो Contact हट गया। अब मान लीजिए यहाँ पे जीरो वोल्ट दे रखा है, वो भी नहीं जाएगा, प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट दे रखा वो भी नहीं जाएगा, प्लस फाइव वोल्ट दे रखा वो भी नहीं जाएगा। तो हुआ क्या, वन दिया तो आउटपुट हमें क्या मिला, जीरो। ठीक है, तो समझ में आ रहा होगा ना कि जीरो देने आ, जीरो हमें कैसे मिल रहा है, रास्ता यहाँ से खुल गया। ठीक है, अब इसमें हम बात करते हैं कि अब हमने यहाँ पे जीरो दिया, अब हमने यहाँ पे जीरो दे दिया, आउटपुट हमें क्या मिलेगा, यानी जीरो दिया यानी कि इस रिले को हमने सप्लाई नहीं दी, इसकी बिट एक्टिवेट नहीं करी, यानी कोई सप्लाई नहीं दी, तो ये कॉइल एक्चुएट नहीं होगी, ये मेटल प्लेट, मेटल की पत्ती है वापस NC वाले Contact में ही लगी रहेगी। और इस पे हमने जो भी सप्लाई दे रखी होगी, जीरो वोल्ट दे रखी होगी, ट्वेंटी फोर वोल्ट दे रखी होगी, प्लस फाइव वोल्ट माइनस में दे रखी होगी, सप्लाई कुछ भी दे रखी होगी, उसके लिए रास्ता क्लियर है और आगे बल्ब लगा हुआ है और ये ग्लो करेगा। कुछ भी सप्लाई आ रखी होगी, आ, आ रखी होगी, मतलब पॉइंट्स में आ रखी होगी, तो ये रास्ता क्लियर देती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हम इनपुट में जीरो दे रखे हैं, दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम कॉमन में दे रहे हैं। तो इससे बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा कि जीरो दिया तो ये वन हो गया NC में। तो ये एक पाथ को क्लियर करने का इसमें बताता है और इसी फंक्शनिंग के अकॉर्डिंग पीएलसी में भी इसको यूज़ करते हैं हम, और रिले बेस्ड सर्किट में भी इसको यूज़ करते हैं। जीरो दिया तो सीधा हम देखते हैं, जीरो दिया तो ये जीरो मिलेगा, यहाँ पे वन दिया तो वन मिलेगा, वन दिया NC में तो जीरो मिलेगा, जीरो दिया तो वन दिया। तो इसको लेकर बहुत कंफ्यूजन रहता है। और मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं था, अगर आप ध्यान से समझा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा। और ये पीएलसी और आरएलसी बेस्ड सर्किट में काफ़ी इनका यूज़ होता है। अगर आपने इसको समझ लिया तो आपके लिए पीएलसी और आरएलसी बेस्ड Electrical जो वर्क होता है इंडस्ट्री में बहुत आसान हो जाएगा और लैडर प्रोग्रामिंग समझना कठिन नहीं होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।